क्या आपको UPK राम निरंजन के बारे में पता है? राम निरंजन, A.K.A. राजा कोलंडर, 15 लोगों की मौत का जिम्यदार है. सीरियल किलर के अगेंस्ट इंवेस्टिगेशन की शुरुआत साल 2000 में हुई. घर से 14 इंसानी स्कल्स मिलने के साथ साथ, इंवेस्टिगेशन के दौरान ये पता लगा, कि ये कोई आम इंसान नहीं, बल्कि एक आदम को रह, जो कि इंसानों को मौत के घाट उतारने के बाद, उनके शरीर के कुछ हिस्से, इंक्लोडिंग ब्रेन, खा लिया करता था. यही ने, he even used to take out blood from brains of the victims and then drink it. दिन में एक शौक कीपर और रात में एक सीरियल किलर बन जाता था.